Hello everyone, welcome and uh, welcome back to my YouTube channel Online Education. I am Assistant Professor Parveen Thakur और मैं उपस्थित हूं आज 20 सितंबर 2023 की महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट को लेकर। वीडियो में बात करेंगे HPU सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर कंपार्टमेंट और लेट कॉलेज capicity फॉर्म कब भरे जाएंगे, पूरा अपडेट इस पर रहेगा, कब ये एग्ज़ाम होने वाले हैं। इसके अलावा अपडेट रहेगा SPU BCom BSc first year result कब तक जारी होगा, इस पर एक पुख्ता अपडेट आया है। इसके अलावा बात करेंगे बीएड मेरिट लिस्ट अपडेट पर, ईआरपी सिस्टम फिर सवालों के घेरे में, 19 को जारी होनी थी बीएड मेरिट लिस्ट। इसके अलावा बात की जाएगी बीएससी का इस सप्ताह और बीए का प्रथम वर्ष का 10 दिन के अंदर भीतर होगा रिजल्ट आउट। Navodaya में प्रवेश के लिए 31 तक करें आवेदन। इसके अलावा बात की जाएगी SPU UG BCom first year revaluation form कब निकलेंगे। तो चलिए बात करते हैं आज के सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट पर। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में बीए सेकेंड ईयर, इसके अलावा बीए सेकेंड ईयर के अलावा HPU BCom BSc third year जो फील्ड स्टूडेंट्स है, इसके अलावा HPU late capacity के जो एग्ज़ाम्स कब होंगे ये मैं आपको बता दूंगा। तो HPU में लेट कॉलेज capicity, इसके अलावा रीअपियर और साथ में जो लेट कॉलेज capicity है या जो थर्ड ईयर में फील्ड छात्र है उनके एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर 2023 में होने प्रस्तावित है। तो यदि आपको हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में बीकॉम बीएससी या आपको BA BCom BSc second year में कंपार्टमेंट थी तो उसके एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर में होंगे और उसके फॉर्म अब जल्द ही निकलेंगे। जैसे ही फॉर्म आएंगे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगा, तो उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। तो ये एग्ज़ाम फॉर्म फिल होने थोड़े दिनों में शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा यदि आप बात करें HPU BA BSc BCom third year जो बच्चे फेल हो गए थे थर्ड ईयर में, तो अब उन लोगों के जो एग्ज़ाम हैं वो आएंगे नवंबर दिसंबर में, सारे के सारे एग्ज़ाम जो बच्चे फेल हो गए थे। तो उसका जब भी नोटिफिकेशन आएगा, जब भी उसका फॉर्म आएगा, मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा HPU late capacity exam नवंबर दिसंबर में होंगे, तो जो विद्यार्थी LCCE में आ रहे हैं तो उनके एग्ज़ाम नवंबर दिसंबर में संभावित है। ये नोटिफिकेशन आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। बात करते हैं बीएड की, तो बीएड जो रिज़ल्ट है, बीएड जो मेरिट लिस्ट है, रिज़ल्ट आ गया है। मेरिट लिस्ट जो आनी थी ये 19 तारीख को हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की जानी गई थी, लेकिन ईआरपी सिस्टम में शायद अभी भी खामी है, तो ईआरपी सिस्टम अभी भी सवालों के घेरे में है। तो जो बीएड मेरिट लिस्ट 19 को जारी की जानी थी तो हो सकता है वो आज 20 तारीख को, 20 सितंबर को जारी की जाए। जैसे ही ये नोटिफिकेशन आएगी, जैसे ही ये मेरिट लिस्ट आएगी, आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, या तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। तो 20,000 छात्रों ने जुलाई महीने में ये प्रवेश परीक्षा दी थी। 15 सितंबर को इसका रिजल्ट जो है, 15 सितंबर को जो है ये रिज़ल्ट जारी किया गया था और 19 सितंबर को बीएड की जो श्रेणीवार मेरिट लिस्ट है वो जारी करनी थी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने और 22 से ये काउंसलिंग का शेड्यूल चलना था। तो दिन भर विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट अभ्यर्थी देखते रहे, लेकिन देर शाम तक इस पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो आज इस पर नोटिफिकेशन आने की पूरी की पूरी संभावना है, आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। बात करते हैं अब सरदार पटेल यूनिवर्सिटी बीएससी और बीए का प्रथम वर्ष का रिजल्ट कब आएगा। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के जो परीक्षा नियंत्रक है डॉक्टर सुनील वर्मा, उन्होंने बताया कि बीएससी प्रथम वर्ष का जो परीक्षा परिणाम है वो इसी सप्ताह आएगा। तो इसी सप्ताह का अर्थ है कि ये जो है 24 तारीख से पहले पहले आपको बीएससी प्रथम वर्ष का परीक्षा परिणाम देखने को मिलेगा। अर्थात आज है हमारे पास 20 सितंबर, तो 20, 21, 22 और 23, इन चार दिनों के भीतर भीतर आपको बीएससी का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इन चार दिनों के अंदर आप बीएससी का रिजल्ट अपनी लॉगिन आईडी में जाकर सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा बीए प्रथम वर्ष का जो रिजल्ट है वो 10 दिन के भीतर, मतलब ये 24 तारीख के बाद आएगा। 24 तारीख के अगले सप्ताह में ये 30 सितंबर तक यहाँ पर सारे के सारे रिजल्ट जो है कंप्लीट किए जाएंगे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो ये परीक्षा परिणाम घोषित करने का विश्वविद्यालय द्वारा जो है इसको अंतिम रूप दिया जा रहा है और बीएससी का जो रिजल्ट है वो इसी सप्ताह आएगा। आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर जाकर ज्वाइन कर लो। जैसे ही रिजल्ट आउट होता है वहां पर आपको अपडेट मिल जाएगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करते हैं। ICEDOL जो international centre for open distance learning है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में, यहाँ पर MBA का कोर्स संचालित करने के लिए 2026 तक मंजूरी मिल गई है और ICEDOL के थ्रू 300 सीटों के लिए काउंसलिंग जो है 25 सितंबर को होगी और इन 25 सीटों के लिए 213 लोगों ने आईशेड्यूल या ICEDOL के माध्यम से आवेदन किया है। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का जो दूरवर्ती शिक्षण संस्थान ICEDOL है वहाँ पर MBA का नया बैच बिठाने के लिए यूजीसी के डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो के तहत 2026 तक अब मंजूरी मिल गई है और एसआईटी ने 2027 तक इसको मंजूरी दी है। तो 25 सितंबर को इन कुल 200 जो 25 सितंबर को काउंसलिंग यहाँ पर होनी है और सीटों के लिए कुल 213 आवेदन आए हैं। तो MBA प्रवेश के जो समन्वयक है डॉक्टर अशोक कुमार बंसल, उन्होंने बताया कि यूजीसी डैब से बैच बिठाने की अनुमति उनको मिल गई है। इसके अलावा बात करते हैं Sardar Patel university BCom first year के रिवैल्यूएशन फॉर्म कब तक आउट होंगे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के बीकॉम फर्स्ट ईयर के जो छात्र हैं जिनका रिजल्ट अभी दो तीन दिन पहले आउट हुआ है, उनके लिए 10 दिनों के भीतर उनको ऑनलाइन पोर्टल पर रिवैल्यूएशन के भरने के लिए, अगर किसी विद्यार्थी को लगता है कि वो फेल हुए हैं दो सब्जेक्ट में, या तीन सब्जेक्ट में, लेकिन उनका एग्ज़ाम अच्छा हुआ था, आप रिवैल्यूएशन तभी भरे जब आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो, या अगर आपको लगता है कि आपने आपका एग्ज़ाम अच्छा हुआ था लेकिन फिर भी फेल हुए, तभी रिवैल्यूएशन आप भर सकते हैं। तो रिवैल्यूएशन के लिए जो पोर्टल है वो आपको 10 दिनों के भीतर ओपन हो जाएगा। जैसे ही रिवैल्यूएशन का पोर्टल ओपन होगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगा या वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट मैं दे दूंगा, उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। तो 10 दिनों के भीतर S P U B com first year का रिवैल्यूएशन फॉर्म आउट हो जाएंगे। बात करते हैं एमए एजुकेशन कोर्स के लिए काउंसलिंग 25 को होगी। तो HPU का जो ICEDOL केंद्र है वहां पर एमए एजुकेशन कोर्स में प्रवेश के लिए 25 सितंबर को काउंसलिंग करवाई जाएगी। ये कहना है जो है एमए की जो निदेशक है प्रोफेसर सॉरी ICEDOL के जो निदेशक है प्रोफेसर संजू करोल जी, उन, उन्होंने कहा कि एमए एजुकेशन का दाखिला जो है कमेटी के चेयरमैन 25 को सामान्य अनुसूचित जाति, जनजाति, दिव्यांग और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के विद्यार्थियों की काउंसलिंग होगी और 26 को प्रवेश पाने वाले विद्यार्थियों की सूची जारी की जाएगी। और काउंसलिंग में हिस्सा लेने वाले विद्यार्थियों को शैक्षणिक योग्यता और पात्रता से संबंधित सभी दस्तावेज जो है साथ लाने पड़ेंगे। बात करते हैं नवोदय प्रवेश परीक्षा के लिए। तो यदि आप अपने भाई बहन या अपने बच्चों का नवोदय में प्रवेश जो है परीक्षा यदि आप उनका प्रवेश देना चाहते हैं तो इकतीस तक आप आवेदन कर सकते हैं। तो जवाहर नवोदय विद्यालय जो डूंगरी है वहाँ पर शैक्षणिक सत्र 2024-25 के दौरान नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा में धर्मशाला डूंगरी में जो है नौवीं और ग्यारहवीं में खाली सीटों पर लिटरल एंट्री के तहत 10 फरवरी 2024 को प्रवेश परीक्षा होगी और पात्र विद्यार्थी जो है इकतीस अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन इसके लिए कर सकते हैं। और डूंगरी कॉलेज के जो प्रधानाचार्य है रेणु शर्मा, उन्होंने ये बताया कि नौवीं कक्षा में प्रवेश के लिए 1 मई 2009 से 31 जुलाई 2011 तक जन्मे तथा शैक्षणिक सत्र 2023-24 के दौरान जिला कांगड़ा के मान्यता प्राप्त स्कूल से आपकी आठवीं कक्षा में आप अध्ययनरत जो विद्यार्थी है वो इसके लिए तैयारी कर सकते हैं। और ग्यारहवीं कक्षा के लिए 1 जून 2007 से 31 जुलाई 2009 के बैच के बीच में जन्मे शैक्षणिक सत्र 2023-24 के दौरान जिला कांगड़ा के मान्यता प्राप्त से स्कूलों से आपकी दसवीं कक्षा में आप अध्ययनरत विद्यार्थी होने चाहिए। तो धर्मशाला डूंगरी कॉलेज में अगर आप नवोदय में नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा में लिए प्रवेश करना चाहते हैं और यदि आप अभी आठवीं कक्षा में हैं और ये आपके पास योग्यताएं हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी आज के महत्वपूर्ण अपडेट संबंधित एजुकेशनल अपडेट। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।